Sohrab Goth Al Asif square के रिहायशियों और ताजिरों का कहना है कि यूनियन की अदम तवज्जही के बाइस जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, कोई कहने सुनने वाला नहीं है, जबकि सीवरेज के पानी की वजह से लोगों का चलना फिरना दूभर हो जाता है। यूनियन इंतज़ामिया को मेंटेनेंस देने के बावजूद कोई काम नहीं किया जाता। यही वजह है कि हम मुतालबा करते हैं कि Al Asif Square में हर साल यूनियन के इलेक्शन कराए जाएं ताकि Al Asif Square के रिहायशी और ताजिरों के लिए बेहतर सहूलियात मुहैया की जाएं।
असल में सबसे पहले जो हमारा सबसे बड़े इशू है यहाँ पे गंदगी का है, सफाई का बिल्कुल कोई निज़ाम ही नहीं है Al Asif Square में। और दूसरा यहाँ पे सेवरेज लाइन का भी काफ़ी मसला है, जो कि आप मैं अभी आपको दिखा सकता हूँ, काफ़ी उन्होंने गंदगी फैलाई है। और पानी का तो तकरीबन चौदह दिन के बाद या बीस दिन के बाद एक मरतबा पानी आता है, वो पानी का भी बिल्कुल कोई निज़ाम नहीं है, बुनियादी निज़ाम जो होता है। जिस तरह कराची शहर में है वो सहूलियात हमारे Al Asif Square में नहीं है।
Al Asif Square तो कोई दस साल से बहुत ही गंदा और कचरा बहुत है और सफाई का कोई सफाई का बिल्कुल पता ही नहीं लगा कि यहाँ पे सफाई हो रही है या नहीं हो रही है। पानी का सिस्टम और गटर लैंड और ये आप खुद भी देख सकते हैं, आवारा कुत्ते भी यहाँ घूम रहे हैं, बच्चे बीमार हो रहे हैं, पानी बिल्कुल साफ सुथरी आ रही, पता पता ही नहीं चल रहा।
सोहराब गोठ Al Asif Square की यूनियन इंतज़ामिया से राब्ता करने पर इंतज़ामिया के ओहदेदारों, ताजिरों और रिहायशियों का कहना था कि माजी के मुकाबले में इस वक्त हालत बहुत बेहतर हैं। पहले इलाके में कोई बाहर का शख्स नहीं आता था। पुलिस और रेंजर्स ने इलाके में बहुत अमन कायम किया है, जिसकी वजह से अब हर शहरी यहाँ खाना खाने और ख़रीदारी करने के लिए आते हैं। ताजिरों का कहना था कि Al Asif Square में ख़वातीन भी बाआसानी और बिला खौफ ख़तर शॉपिंग करने आती हैं। Al Asif Square के मुकामी रिहायशियों और ताजिरों ने बताया है कि यूनियन इंतज़ामिया के तआवुन से इलाके में काफ़ी तरक्कियाती काम हुए हैं।
शहर से यहाँ लोग आते हैं, माशाल्लाह अमन बहुत अच्छा है, पहले से बहुत अच्छा है यहाँ। पहले यहाँ लोग बिजली का बिल नहीं देता था, पहाड़ की फेंक देता था, गैस का बिल नहीं देता था, कब्जा ग्रुप का राज था। अब माशाल्लाह छः सात साल से हमारा अपना बिरादरी यहाँ खड़ा हुआ है, माशाल्लाह हम लोग सुकून में हैं, कोई पंचायत नहीं है, कुछ भी नहीं है।
अल्हम्दुलिल्लाह पहले से तो अब यहाँ पे बहुत हालात बेहतर है अल्हम्दुलिल्लाह। बस यहाँ पे थोड़ा सा मसाइल ये है कि बिजली का मसला है और पानी का मसला होता है हमेशा, और अल्हम्दुलिल्लाह पानी का भी मसला अल्हम्दुलिल्लाह पहले से बहुत अच्छा हुआ है और बिजली का भी थोड़ा बहुत सही है।
बस ये है कि यहाँ के इलाके वाले बहुत खुश हैं अभी। पहले यहाँ पे प्रॉपर्टी के कीमत जो है वो बिल्कुल एक नाचीज़ लिहाज से दो ढाई लाख रुपए में एक फ़्लैट होता था। अब अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे एक फ़्लैट की कीमत जो है सत्रह लाख, सोलह लाख रुपए में एक फ़्लैट हो गया है।
1800 फ्लैट्स और 800 दुकानों पर मुश्तमिल Al Asif Square में खाने पीने के साथ साथ अशियाए ज़रूरियात की तमाम चीज़ें मौजूद हैं। कैमरामैन मोहसिन शब्बीर और आमिर काजमी के साथ अजहर जैदी, Sachal News, कराची।